आने बाले दिनों में चीन की तरह ही भारत में भी बिजली का गंभीर संकट पैदा हो सकता है इन दिनों चीन में बिजली का गंभीर संकट चल लहा है कोईले की कमी से चीन के पावर प्लांट ठप हो चुके हैं जिससे चीन में हाहाकार मचा हुआ है चीन में फैक्टरी के साथ लोगों के घरों में बिजली नहीं आ रही है कुछ इसी तरह भारत में भी कोईले की कमी महसूस की जा रही है कोईले की कमी की बज़े से भारत के कई पावर प्लांट ठप होने के कगार पर है बतादे की कोईले की कमी को लेकर देश की सबसे बड़ी कोईला खनन कमपनी कोईल इंडिया लिम्टेड सरकार के निसाने पर आ गई है मोधी सरकार बार बार कोल इंडिया को चेताबनी दे रही है कि बिजली बनाने वाले सैंतर में कोईले की नियमित आपूर्ती की जाए कोईले से बिजली बनाने वाले सैंतर में कोईले की किलत की बज़े से बिजली के उत्पादन पर असर पड़ रहा है आसंका है कि बिजली उत्पादन ठप होने की बज़े से भारत में भी चीन जैसा बिजली संकट पैदा हो सकता है केंद्री एजेंसी सेंट्रल इलेक्रिसिटी थोटी के आंकडों पर अगर नजर डालें तो देश के 72 थर्मल पावर प्लांट में 8870 मेगावाट बिजली का उत्पादन ठप हो चुका है देश में बिजली की मांग लगातार बढ़ रही है इस बज़े से पावर एक्षेंज में बिजली की कीमत 20 रुपे प्रती उनिट के हिसाब से की जा रही है कोईला सची वनिल जैन ने कमपनी के चेर्मेन प्रमोद अगरवाल को 27 सितंबर को एक पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि कोईला मंतराले ने कोल इंडिया लिम्टिट के अधिकारियों को बार बार पत्र लिखा है संत्री लेबल की कई बैठकें हो चुकी हैं पाबर प्लांट में कोईले की समस्या दूर करने को लेकर कई सुझाओ दिये गए हैं जिन पर अब तक अमल नहीं हो पाया है जैन ने कहा कि कोल इंडिया लिम्टिट को उत्पादन बढ़ाने से सम्मंदित कई सुझाओ दिये गए हैं अब तक कमपनी ने उन पर भी अमल नहीं किया है बतादे की देश में बिजली की मांग लगातार बढ़ रही है जून के बाद से देश में बिजली की डिमांड 200 गीगावाट को पार कर गई है इसके उलट कोईले का उत्पादन लगातार गिर रहा है इस बज़े से देश के सभी पावर प्लांट में कोईले की कमी देखी ज स्टाक है वहीं 15 पाबर प्लांट में तीन दिन का स्टाक बचा हुआ है ख़बरों का सिसला जारी रहेगा देखते रहिए जन प्रवाद नमस्कार